ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
बेहद निंदनीय है। ऐसे शब्द एक सांसद के मुख से सुनना किसी भी देश का कोई नागरिक नहीं चाहेगा। आरक्षण के अंदर आरक्षण निश्चित रूप से देना पड़ेगा, हक है लोगों का। जिन जिन वर्गों को भारतीय संविधान में आरक्षण मिला हुआ है वह निश्चित रूप से अभी यहीं क्लियर करना चाहिए था, सदन के अंदर बोलना चाहिए था। गांधीवादी तरीके से संघर्ष करोगे सफलता निश्चित मिलेगी। किसान आंदोलन उसका उदाहरण है।
CCA में आपका स्वागत है। हमारे साथ आज विश्वास चौधरी जी हैं, जो राष्ट्रीय लोकदल के प्रदेश प्रवक्ता हैं और बड़ौत बागपत से राष्ट्रीय लोकदल के एक जाने माने चेहरा हैं, वहाँ के एक लीडर हैं। विश्वास जी, आपका बहुत बहुत स्वागत CCA में।
धन्यवाद।
विश्वास जी, सबसे पहले मैं जो आपसे बात करना चाहूँगा कि हाल ही में जो अभी स्पेशल पार्लियामेंट का एक सेशन बुलाया गया, स्पेशल सेशन पार्लियामेंट का बुलाया गया और नई पार्लियामेंट बिल्डिंग में आ, कुछ एक चीज़ें कुछ देखने को मिली जो मेरे ख्याल से किसी भी लोकतंत्र के लिए, किसी भी सभ्य समाज के लिए बहुत दुर्भाग्यपूर्ण चीज़ है, जहां भाजपा के सांसद रमेश बिधूड़ी जी ने यहाँ बसपा के एक सांसद दानिश अली साहब के बारे में बहुत ही आपत्ति आपत्तिजनक टिप्पणियां करी उनके धर्म को लेकर और अन्य किस्म की भी उन पर गालियां, उनको गालियां दी और मतलब एक बहुत बुरे तरीके से उन पर कुछ कटाक्ष किए।
क्यों ले रहे हैं मोदी साहब? श्रेय नहीं ले रहे हैं, श्रेय ले रहे हैं देश के वैज्ञानिक।
Let him speak, please. Let him speak.
श्रेय ले रहे हैं sir.
Let him speak, please sit down.
ए, बोलने नहीं दूंगा, कभी खड़ा होगा तो ये बता रहा हूं।
Danish ji, please sit down.
ए, सर, ये जो श्रेय अगर जाता है तो देश के प्रधानमंत्री को जाता है।
Danish Ali ji, Danish Ali ji, please sit down.
ये आप ये, ये इसलिए sir अभी मैं बताना चाहता हूं, Adhir Ranjan ji, Adhir Ranjan ji अभी शोर मचा रहे थे, लिस्ट पढ़ रहे थे।
Take your seat. Bidhuri ji, Bidhuri ji, you address to chair. Please sit down. Danish Ali, Danish Ali,
उस list में अधीर रंजन जी जब लिस्ट पढ़ रहे थे 1975 से लेकर अभी तक, इसकी बात नोट करते रहना जी।
please sit down. Danish Ali, please sit down. If anything wrong,
बाहर देखो।
wrong.
इसके बारे में सबसे पहले तो आपका क्या कहना है? ये आ, कोई आइसोलेटेड घटना है? आप इस आप और राष्ट्रीय लोकदल इसको कैसे देखता है?
देखिए, हम लोग सर्वधर्म समभाव की विचारधारा के साथ जीने वाले लोग हैं और पूरे विश्व के जितने प्रबुद्ध लोग हैं वह भी इस विचारधारा को स्वीकार करते हैं। हम अपनी भाषा में अगर कहें, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा जो पंचायत घर है वो लोकसभा और राज्यसभा है।
नया भवन बना, अच्छी बात है। उसका जो सत्र है, विशेष जो सत्र बुलाया गया वो वहाँ चलाया गया, इसमें भी हमें कोई परेशानी नहीं, इसके लिए शुभकामनाएं देते हैं पूरे देश को। लेकिन सत्र के अंतिम दिन जो माननीय सांसद विधुड़ी जी ने अपना बयान दिया, अपने मन के विचार रखे, उसमें तो फर्स्ट वर्ड से लगा के और लास्ट वर्ड तक उग्रता ही उग्रता थी। अहिंसात्मक रवैया उनका मुझे लगा। सामने चेयर पे जो बैठे थे उन्हें भी वो आवेश के साथ संबोधित कर रहे थे। अमरोहा के जो सांसद हैं दानिश अली जी, उनको निशाने पे लेकर के पूरे एक विशेष वर्ग को उन्होंने जो अपने विचार प्रकट किए, उन शब्दों को मैं दोहरा नहीं पाऊंगा क्योंकि मेरे संस्कारों में वह सब है नहीं। बेहद निंदनीय है। ऐसे शब्द एक सांसद के मुख से सुनना किसी भी देश का कोई नागरिक नहीं चाहेगा। उन शब्दों को लेकर के भारतीय जनता पार्टी के कई लोगों ने निजी रूप से हमसे बात की, वह भी शर्मिंदा है, लेकिन न जाने क्यों वो इस बात को पब्लिकली कहने से बच रहे हैं। किसी को अपने टिकट की चिंता है, किसी को पार्टी में हमारा वजूद क्या रहेगा इस बात की चिंता है। भारतीय जनता पार्टी के प्रबुद्ध वर्ग के, के कुछ लोग जो हैं, मेरे साथी हैं, परिचित हैं मेरे, उन्होंने भी यह कहा कि इस व्यक्ति ने, हमारे सांसद ने हमें शर्मिंदा किया है, हम कैसे इसको फेस कर पाएंगे समझ नहीं पा रहे हैं।
मेरा आपसे ये सवाल है फिर कि आप ये कह रहे हैं कि भाई भारतीय जनता पार्टी के आपके जो जानकार लोग हैं, आपके कुछ इनमें से अच्छे जानकार लोग हैं जो आपके साथी भी हैं, लेकिन आप कह रहे हैं कि वो शर्मिंदा हैं इस बयान को लेकर, लेकिन साथ ही में आप ये भी कह रहे हैं कि चाहे वो शर्मिंदा हैं, लेकिन वो साथ में ये भी कह रहे हैं कि भाई शर्मिंदगी के बावजूद इस पर वो खुल के नहीं बोल पाए रहे हैं क्योंकि उनको टिकट की चिंता है या पार्टी में अपने स्थान की चिंता है। ये एक चीज़ फिर मुझे समझ नहीं आ रही है कि फिर ये भारतीय जनता पार्टी के भीतर क्या आप कहना चाह रहे हैं कि क्या मतलब इन चीज़ों की क्या सराहना की जा रही है लीडरशिप की तरफ से, क्योंकि आप कह रहे हैं कि भाई खुल के इसकी निंदा नहीं की जा रही है।
देखिए, जिन लोगों को वह भाषा अच्छी लगती है, जिनके संस्कारों में उनकी पार्टी ने, उनके परिवार ने, उनके बुजुर्गों ने वह सब शब्द उन्हें सिखाए हैं, उन्हें तो वह सब अच्छे लगेंगे। संसद के अंदर जो इतनी बात कह रहे हैं, आप इमेजिन कीजिए संसद के बाहर क्या कह सकते होंगे। सीधे सीधे धमकी तक दी है कि तेरे को तो मैं बाहर देख लूँगा। ठीक है, ये सब इस तरह का जो व्यवहार है वो निकला कहाँ से है?
गांधी के इस देश में गांधी के हत्यारों की तारीफ हो, गांधी की हत्या हुई अच्छा हुआ यह कहा जाए, ये हिंसात्मक रवैया, ये हिंसात्मक विचार, ये संस्कार जब तक रुकेंगे नहीं, ऐसी घटनाएँ होती रहेंगी और भी ज़्यादा बढ़ेंगी।
आप जो कह रहे हैं कि इस तरह की घटनाएँ बढ़ती जाएंगी, क्योंकि इस तरह के पिछले कुछ सालों में पहले भी ऐसी बात नहीं है कि आ, 2014 से पहले ऐसे बयान नहीं सुने गए थे, लेकिन इसकी इस अगर इस तरह के बयान होते भी थे, कभी भी सार्वजनिक रूप से होते थे और पब्लिक में ये बात खुल के आ जाती थी कि इस तरह के बयान किए गए हैं, तो इसकी बहुत बड़े तरीके से निंदा होती थी। पिछले कुछ सालों में ये बात सच है कि ऐसे बयानों कहीं ना कहीं ऐसे बयान नॉर्मलाइज भी हुए हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये शायद पहली बार हम देख रहे हैं कि संसद में इतना एक ख़राब बयान दिया गया। लेकिन मेरा आपसे ये सवाल है, और राष्ट्रीय लोकदल की इस पर क्या आ, आप लोगों की क्या इस पर पोजीशन है, क्योंकि एक तरफ संजय सिंह हो या राघव चड्ढा जैसे जो एमपी हैं, जो इस तरह की तो दूर दूर तक कोई भाषा इस्तेमाल नहीं करी थी अलग कारणों से, लेकिन इससे कोई भी इंसान जो भी संसद की प्रति प्रोसीजर्स को समझता है, जो संसद की प्रक्रिया को समझता है, वो जानता है कि उनका जो जिन कारणों से उनको सस्पेंड किया गया है उससे तो बहुत कई ज़्यादा ख़राब चीज़ यहाँ की गई है रमेश बिधूड़ी जी द्वारा। तो क्या आपके हिसाब से उनको लेकिन अभी तक सस्पेंड नहीं किया गया है रमेश बिधूड़ी जी को, बाकी हम देख रहे हैं कई और सांसदों को सस्पेंड किया गया था, तो क्या आपको लगता है कि इस तरह का बिहेवियर, इस तरह की इसके लिए क्या राष्ट्रीय लोकदल का इस पर क्या इनकी राय है कि क्या उनको सस्पेंड करना चाहिए था?
देखिए भाई साहब, बिधूड़ी जी अकेले नहीं हैं। भारतीय जनता पार्टी वर्तमान में हमारे उत्तर प्रदेश में और देश में पूर्ण बहुमत की सरकार में है, बहुत बड़ी ताकत उनके पास है, लेकिन इस बात को झुटलाया नहीं जा सकता, टेनी जैसे सांसद, अपराधी सांसद, ब्रजभूषण सिंह जैसे आपराधिक सांसद, ऐसे बदजुबान जैसे बिधूड़ी जी हैं, भरे पड़े, इनका सही न्याय तो जनता करेगी, लेकिन अगर कहीं अनुशासनात्मक इन लोगों का प्रकोष्ठ है, उन्हें तत्काल इन पे कार्रवाई करनी चाहिए। सदन के अध्यक्ष तत्काल इन्हें निलंबित करें। जितने प्रबुद्ध सांसद हैं, अगर इस पर वोटिंग आप करा लें, सत्तारूढ़ दल में ही भाजपा हार जाएगी वर्तमान में इस पोजीशन में ये जो बदजुबानी हुई है।
दानिश अली जी के ख़िलाफ़ ये जो बहुत ही विभत्स टिप्पणी की गई थी रमेश बिधूड़ी जी द्वारा, इसको ये भी इस ध्यान देने की बात है कि ये टिप्पणी दी गई थी, नए एक स्पेशल सेशन बुलाया गया था संसद का और ये कहा गया था कि भाई स्पेशल सेशन और नए पार्लियामेंट बिल्डिंग जो है, नई संसद भवन जो है वहाँ पर होने वाला है। तो ये ऑब्वियसली कई लोगों का एक जो स्पेशल सेशन बुलाया गया था तो बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल था कि ये स्पेशल सेशन क्यों बुलाया जा रहा है। कई कारण हो सकते हैं स्पेशल सेशन बुलाने के लिए। बहुत सारे अनुमान लगाए जा रहे थे कि कौन से बिल्स बुलाए जाएंगे, वन नेशन वन इलेक्शन की बात हुई, क्या इंडिया का नाम अब मतलब सिर्फ भारत होगा, इंडिया नहीं होगा, जबकि संविधान में दोनों हैं। और फिर हमने देखा कि स्पेशल सेशन में ले देकर सिर्फ महिला आरक्षण बिल, जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण बिल है, उसी पर ही लगभग उसको पास करने के लिए ही ये स्पेशल बुलाया गया और कोई बिल इंट्रोड्यूस भी नहीं हुआ इस सेशन में। तो दो चीज़ें, एक तो राष्ट्रीय लोकदल का महिला आरक्षण बिल पर क्या कहना है, क्योंकि ये बहुत देर से पाइपलाइन में फंसा हुआ है। उन्नीस सौ सतासी में शायद पहली बार राजीव गांधी जी के जब वो प्रधानमंत्री थे तब इसका इसका ये बिल प्लेस किया गया था पार्लियामेंट में। इस पर फिर बहुत विवाद हुआ है, बहुत किस्म के सवाल उठे हैं। दूसरा मेरा आपसे ये सवाल है कि भाई ये स्पेशल सेशन की फिर ज़रूरत क्या थी, क्योंकि ये बिल तो एक्चुअली विंटर सेशन में भी पास किया जा सकता था। ये स्पेशल सेशन रखने का क्या आपके हिसाब से क्या कारण था?
जहाँ तक महिला आरक्षण की बात है, स्पेशल सेशन हुआ, सरकार अपनी ज़रूरत के हिसाब से पहले भी करती थी, अभी भी कर लिया, कोई बुरी बात नहीं। विपक्ष के लोग उपस्थित रहे, कुछ एक बिल पास हुए। सबसे महत्वपूर्ण बिल जिस पे आम जनता तक चर्चा पहुंची वो महिला आरक्षण है। आज की राजनीति में ऐसा कम ही होता है कि सत्तारूढ़ दल कोई बिल लेकर के आए और विपक्ष का बड़ा समर्थन उन्हें मिले। ये देश के लिए अच्छी बात है। मातृशक्ति को सलाम और प्रणाम सभी ने किया है, सभी दलों ने किया है, इसका ये मतलब है। और एक बात निराशाजनक है, विपक्ष का भी इतना बड़ा समर्थन है, सत्तारूढ़ दल का अपने आप एक बड़ा वजूद सदन के अंदर है, उनकी पूर्ण बहुमत की सरकार चल रही है। फिर ये जो आरक्षण बिल है, महिला का जो आरक्षण बिल है, ये इन्होंने पास कर लिया, अच्छी बात है, बहुमत से हो गया, अच्छी बात है, लेकिन लागू करने की जो प्रक्रिया है वो 10 से 12 साल लगेंगे, ये कहीं समझ में नहीं आई। और इस पर भी देश में जो है आम राय जो बन रही है वो यह बन रही है,
10 से 12 साल के बाद भी लागू होगा कि नहीं इसकी भी कोई गारंटी नहीं है अभी।
कोई गारंटी नहीं है, बिल्कुल गारंटी नहीं है।
हम्म
महिला नेत्री जितनी भी हैं, जितनी जागरूक महिलाएं हैं, हमारे भी जिन लोगों से संपर्क है, वह सब ये कह रहे हैं कि ये कहीं ऐसा ना हो कि जुमले वाली पोजीशन फिर आ जाए। हमारी पार्टी ने अपना पक्ष बड़ा स्पष्ट रखा, हम तो चाहते हैं कि बराबर का हिस्सा दो, तिहाई नहीं, वन थर्ड नहीं, बिल्कुल बराबर का हिस्सा दो, हमारा पूर्ण समर्थन है, मैक्सिमम विपक्ष के दलों का समर्थन है, आप दीजिए और तत्काल लागू कीजिए।
पचास प्रतिशत।
किस बात की देरी है, काहे को सोच रहे हो?
इसमें मैं एक और चीज़ आपसे सवाल ज़रूर पूछूँगा। एक ये तो ज़रूर सही बात है कि डीलिमिटेशन के बाद जब सेंसस आएगा उसके बाद डीलिमिटेशन होगी, क्योंकि 21 का सेंसस अभी तक हुआ भी नहीं है, मतलब आना तो दूर की बात, शुरू भी नहीं हुआ है। 21 का सेंसस अभी तक नहीं हुआ है, तो 21 के सेंसस के बाद जब डीलिमिटेशन होगी तब जाके वो अमल होने की स्थिति में आएगा, और वो भी अमल होगा कि नहीं ऐसा कुछ स्पष्ट नहीं है। लेकिन आ, मेरा दूसरा सवाल ये भी है विश्वास जी कि महिला आरक्षण बिल की अगर हम इसी तरीके से बात करें, उसमें एक और सवाल भी जुड़ के आता है कि आ, कई सारे लोगों का ये कहना है कि उस आरक्षण के भीतर भी एक आरक्षण की ज़रूरत है, जहाँ पर कुछ सीटें, कुछ प्रतिशत सीटें दलित महिलाएं, एस सी एस टी महिलाएं या ओबीसी महिलाएं या माइनॉरिटी समाज से महिलाओं, उनके लिए भी आरक्षित होनी चाहिए। इस पर आप लोगों की क्या राय है?
हमारी राय जग जाहिर है, हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अपना बयान दे चुके हैं, उसी बयान को मैं आगे बढ़ा रहा हूँ। आरक्षण के अंदर आरक्षण निश्चित रूप से देना पड़ेगा, हक है लोगों का। जिन जिन वर्गों को भारतीय संविधान में आरक्षण मिला हुआ है वह निश्चित रूप से अभी यहीं क्लियर करना चाहिए था, सदन के अंदर बोलना चाहिए था। विपक्ष ने तो उसी दिन से मांग शुरू कर दी है, सत्तारूढ़ दल को चुनाव से पहले इस पर अपनी भूमिका स्पष्ट करनी पड़ेगी, नहीं तो मातृशक्ति हो जाएगी खिलाफ, और खिलाफ का मतलब नुकसान, नुकसान का मतलब समझो हार।
क्या आपको लग रहा है कि ये जो बिधूड़ी जी का जो एक ये जो इनकी स्टेटमेंट आई है, ये क्या आपको लग रहा है कि एक ज़्यादा बड़े एक किसी राजनीति का एक एक छोटा चेहरा है, किसी एक बड़ी राजनीति का ही एक हिस्सा है जिसको हम बार बार देख रहे हैं पिछले सालों में?
लगभग तीन वर्ष पहले शायद विश्व हिंदू परिषद ने एक धार्मिक यात्रा के नाम पर कोई कार्यक्रम शुरू किया जो पुश्तैनी नहीं था, पीढ़ियों से चला नहीं आ रहा था, जो मुझे जानकारी है। मैं भी नूंह गया था उस समय, तो पुलिस ने जाने नहीं दिया हमारे लोगों को, उसके बाद मैं गया था, जाकर के लोगों से पूछा, देखा, तीन वर्ष में इन लोगों ने जो एक धार्मिक यात्रा वहाँ शुरू की है, इसका कोई विरोध नहीं करता। धार्मिक यात्राएं देश भर में होती हैं, अलग अलग तौर तरीके हैं, अलग अलग तिथियाँ हैं जब होती है, सहयोग करते हैं सब, चाहे किसी भी धर्म की हो। लेकिन इस बार उन लोगों ने धार्मिक यात्रा को तो आड़ बनाया, धार्मिक कार्यक्रम को तो आड़ बनाया। हिंसक प्रवृत्ति के लोग पहले से अपना माइंड मेकअप किए हुए थे कि हमें ये बवाल करना है, जो मुझे वहाँ के लोगों ने बताया। उस सब के बावजूद जो कार्रवाई वहाँ लोगों के मकान तोड़ दिए गए, वो भी निष्पक्ष नहीं था। चिन्हित किया गया व्यक्ति विशेष और वर्ग विशेष के लोगों के भवनों को जो तोड़ा गया है, उनकी रोजी रोटी को जो उजाड़ा गया है, वह भी बिल्कुल गलत है, हम उसका विरोध करते हैं।
नूह के अलावा पुरानी बात अगर याद करें तेरह के दंगों की,
जो यहीं पर ही हुए थे जहाँ हम बैठे हैं अभी, शामली और मुजफ्फरनगर ज़िले में।
जो शामली और मुजफ्फरनगर से ही जिनकी शुरुआत है, मेनली मुजफ्फरनगर जिला से है और पूरे पश्चिम से होते होते जिसकी आँच पूरे देश तक गई है। ये सब लोग आपराधिक लोग हैं, चाहे इन्हीं में से दुर्भाग्य से कुछ लोग संसद में चले गए हों या संसद के बाहर रह कर के इस तरह की योजनाएं बनाते हों और उस पर अमल करते हों। ये इंसानियत के दुश्मन हैं। इस तरह के जितने भी लोग हैं, हम तो ये चाहेंगे वह तत्काल सलाखों के पीछे हों, उन लोगों को सज़ा दी जाए।
जिस तरह की घटनाओं की आप बात कर रहे हैं, चाहे नूह की हो या इस तरह के और भी छोटे मोटे दंगे हमने और भी जगह होते हुए देखे थे। मेरा आपसे सवाल ये है विश्वास जी कि क्या आपको लग रहा है कि अब जो 2024 के चुनाव करीब आ रहे हैं, क्योंकि नूह की घटना आपने कहा कि वो बढ़ती बढ़ती बच गई और उसका एक बहुत बड़ा कारण शायद ये था कि जो किसानों की बहुत बड़ी वहाँ पंचायतें हुई थी जिसकी वजह से यहाँ बदलाव आया। क्या मेरे दो सवाल हैं फिर कि एक, क्या आप जैसे 24 के चुनाव करीब आ रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि इस तरह की घटनाएं बढ़ेंगी? और उसी के साथ साथ क्या उसके खिलाफ एक पुश बैक भी देखने को मिलेगा, जैसे हमने हरियाणा में देखा है, पश्चिम यूपी में भी, जिस तरह से किसानों ने इस तरह की सांप्रदायिक हिंसा का विरोध किया और सीधा सीधा बोला कि हम इसका हिस्सा नहीं बनने वाले हैं। क्या पहली चीज़ की क्या ऐसी घटनाएं बढ़ती हुई नजर आएंगी, लेकिन क्या आपको उम्मीद है कि इसी तरीके से आम जनमानस भी इसका विरोध करेगा?
भैया, इन दंगों से, इन बदजुबानी वाली भाषाओं से, इन घटनाओं से देश के लोग उब गए हैं, थक गए हैं।
आपको लगता है कि अब इस तरह का एक राजनीतिक फ़ायदा नहीं मिलेगा किसी दल को इस?
मैं समझता हूं कि राजनीतिक रूप से इन सब बातों का, इन सब घटनाओं का सत्तारूढ़ दल को नुकसान मिलेगा। जहाँ तक किसानों की बात है, नूह में किसान संगठनों ने अपनी भूमिका निभाई। मानवता और इंसानियत के नाम पे उन्होंने एक बड़ा समूह इकट्ठा किया और ये कहा कि हम झगड़ा होने नहीं देंगे और अगर कहीं गलत होगा हम उसका विरोध करेंगे। ये सारी सीख, ये सारी सीख किसान आंदोलन ने इस देश को दी है। संगठित रहो, ताकतवर रहोगे, गांधीवादी तरीके से संघर्ष करोगे, सफलता निश्चित मिलेगी। किसान आंदोलन उसका उदाहरण है। और मैं समझता हूं कि जहां तक 24 के चुनाव की बात है, अगर कोई घटिया मानसिकता का व्यक्ति या मानसिक रूप से बीमार व्यक्ति ये सोचता हो कि किसी को अपशब्द कह के, किसी को गाली दे के, किसी को भड़का के, लड़ा के आप चुनाव जीत जाओगे, मुझे नहीं लगता कि ये संभव है।
अभी हम देख रहे हैं कि कई सारे, जैसे आपने कहा कि शायद इससे राजनीतिक रूप से फ़ायदा ना हो, लेकिन हमने देखा है कि इस तरह के राजनीतिक सामाजिक ध्रुवीकरण की वजह से, धार्मिक ध्रुवीकरण की वजह से कई बार भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा मिला है। तो क्या आप ये मान रहे हैं कि क्या अब उस फ़ायदा जितना मिल सकता था उसकी एक सीमा आ चुकी है, लोग इस राजनीति को समझ गए हैं, या फिर आप ये मान के चल रहे हैं कि नहीं कि, कि अभी भी इस तरह की हरकत, इस तरह की घटनाओं को अंजाम देने की कोशिश की जाएगी और इसका एक राजनीतिक फ़ायदा होगा? और राष्ट्रीय लोकदल इस पर क्या अपने आप को पश्चिम यूपी में करते हुए देखता है?
देखिए, जहाँ तक इन बदजुबानी और इन दंगों जैसे कारनामों से राजनीतिक लाभ की बात है, मैं उदाहरण दूंगा हिंदी सिनेमा का। हिंदी सिनेमा का एक तौर था कि मसाला मूवी हिट हो जाया करती थी, लेकिन आज बड़े से बड़ा कलाकार अगर हल्की कहानी लेकर के आ जाता है तो उस हीरो की पिक्चर पिट जाती है। ये घिसी पिटी और पुरानी बातें हैं, इनसे तो कोई लाभ होने वाला नहीं, मेरा ये मानना है। नंबर दूसरी बात, हमारी पार्टी को लेकर के आपने जो कहा, हमारी पार्टी की भूमिका बड़ी स्पष्ट है। देश के अंदर जो अभी नया गठबंधन बना है, हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय सांसद जयंत चौधरी जी ने बड़ा स्पष्ट कहा है कि हम उस गठबंधन का हिस्सा हैं और जम के चुनाव लड़ेंगे और जीतने के लिए चुनाव लड़ेंगे।
आप कह रहे हैं इंडिया गठबंधन का राष्ट्रीय लोकदल हिस्सा है, पीछे कुछ अफवाहें यहाँ ज़रूर चली थी, अब अफवाहें हैं, सच्चाई है मुझे नहीं पता। राजनीतिक नेता, बड़े-बड़े राजनीतिक लीडर्स की आपस में बंद कमरों में क्या बातचीत होती है वो अक्सर आम लोगों तक बात नहीं पहुंचती, लेकिन यहाँ पर ये बातचीत ज़रूर चली थी कि शायद राष्ट्रीय लोकदल भाजपा से बातचीत कर में बातचीत कर रहे हैं, शायद उनका भी गठबंधन हो सकता है 24 के चुनाव में इंडिया, क्योंकि ये भी देखा गया था कि जयंत जी जो हैं वो इसमें नहीं गए थे जब इंडिया की दूसरी मीटिंग जब हुई थी, या फिर संसद भी नहीं जा पाए थे जब वोटिंग हुई थी दिल्ली में अध्यादेश के मुद्दे पर।
जहाँ तक हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष की उपस्थिति की बात है, इंडिया गठबंधन की पहली बैठक में न जाना उनका पारिवारिक कारण था, उनकी व्यस्तताएं थी। उन्होंने संदेश सक्षम लोगों को दे दिया था कि हम आपके साथ हैं और अगली बैठक जब भी और जहां भी होगी हम आएंगे। नंबर दूसरी बात, राज्यसभा में अगर मतदान को लेकर के आप पूछ रहे हैं, उस दिन भी घरेलू बात मंच पे और माइक पे आनी नहीं चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ पारदर्शिता है। उनके जो वाइफ हैं वो बीमार थी, उनकी सर्जरी होनी थी और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पारिवारिक मजबूरियों में और व्यस्तताओं में नहीं जा सके थे। हाँ, ये बात बड़ी स्पष्ट है कि अगर एक दो वोट से ही हार जीत या वहाँ जो भूमिका थी राज्यसभा में होनी थी तय, तो निश्चित रूप से हमारी पार्टी की जो वोट है वो ज़रूर मतदान के लिए पहुँचती। ये पहले से दिख रहा था कि अंतर ज़्यादा है और घरेलू मजबूरी थी, वो इसलिए जा नहीं पाए। ये हमने अपना पक्ष मीडिया में तब भी रखा था, अब भी रख रहे हैं।
और उसके बाद इंडिया गठबंधन की जितनी भी बैठकें हुई हैं, हमारे नेता वहाँ गए हैं, उपस्थित रहे हैं, अपना बयान दर्ज किया है। और वर्तमान में जहाँ तक इंडिया गठबंधन को लेकर के आप पूछ रहे हैं, सीट शेयरिंग को लेकर के सब लोग काम कर रहे हैं, जल्द ही सीट शेयरिंग हो जाएंगी, जल्द ही सार्वजनिक रूप से इकट्ठा होकर के पूरा गठबंधन मीटिंगें करेगा, प्रदेश प्रदेश जाएंगे, लोगों को बताएंगे कि हमारी भूमिका क्या है, आपको क्या करना है। जहाँ तक आप हमारी पार्टी का गठबंधन भारतीय जनता पार्टी के साथ होने की जो चर्चाओं पर चर्चा कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, इसका उदाहरण मैं दूसरी पार्टी से दूंगा। कांग्रेस देश की बहुत पुरानी और बड़ी पार्टी है। राहुल गांधी और वरुण गांधी दोनों चचेरे भाई हैं, दोनों बड़े नेता हैं, एक भाजपा में है, दूसरे कांग्रेस में है। पिछले दिनों बड़ी चर्चा चली मीडिया में, हमने भी देखा और सुना कि इन दोनों की बात चल रही है, पैचअप हो सकता है, वरुण जी की घर वापसी हो सकती है। लेकिन राहुल गांधी जी का एक बयान आया, ठीक है, कहा उन्होंने मेरे पारिवारिक रिश्ते हैं वो हमेशा रहेंगे, लेकिन राजनीतिक विचारधारा बिल्कुल अलग है, एक साथ हमारा राजनीति करना संभव नहीं। जिन लोगों ने भी भारतीय जनता पार्टी से लोकदल के गठबंधन की और बात चलने वाली चर्चाओं को जोर दिया है, गरमाया है, उस सब के बाद हम ये कहेंगे हमारी पार्टी के किसी व्यक्ति ने, किसी जिम्मेदार व्यक्ति ने भी ये स्वीकार किया है क्या या कहा है क्या हमारी बात चल रही है? ये सब वह लोग थे जो हमारे मतदाताओं को, हमारे कार्यकर्ताओं को गुमराह करना चाहते थे। हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने अभी हमारी पार्टी का नोएडा में स्थापना दिवस मनाया गया और संगठन के अधिकतर लोग वहाँ इकट्ठा थे, राष्ट्रीय कार्यकारिणी, प्रदेश कार्यकारिणी। वहाँ हमारी पार्टी के नेता ने कहा हम जहाँ हैं वहीं रहेंगे, जिस विचारधारा के साथ हैं उसी विचारधारा के साथ रहेंगे, जम के चुनाव लड़ेंगे। भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने का कोई मतलब नहीं बनता है, इंडिया गठबंधन के हम साथ हैं और जम के चुनाव लड़ेंगे।
विश्वास जी, मेरा एक आखिरी सवाल कि 2013 के दंगों की अभी बात हुई, 2013 के दंगों के बाद यहाँ पर राष्ट्रीय लोकदल या पश्चिम यूपी की हम कहें जो दो बड़ी मजबूत पार्टियां थी, राष्ट्रीय लोकदल और बहुजन समाज पार्टी, दोनों को ही बहुत बड़ा नुकसान देखने को पड़ा और राष्ट्रीय लोकदल काफ़ी हद तक चुनावी रूप से सिम-, सिमटती हुई नज़र आई। आ, बड़े दिग्गज नेता राष्ट्रीय लोकदल के 2014 में भी हारे, उन्नीस में भी चाहे कम वोटों से हारे लेकिन हारे, <clears throat> और साथ ही में दो हज़ार, ये बात ज़रूर सच, और 2017 के विधानसभा में सिर्फ एक ही सीट, अपनी सेफ सीट छपरौली बागपत ज़िले में जीत पाए। आ, किसान आंदोलन के बाद कुछ बदलाव तो ज़रूर इस बार देखने को मिला है चुनावी नतीजों में, लेकिन उस हद तक नहीं जैसे कई लोगों को उम्मीद थी। आ, आपको इस बार क्या लग रहा है कि क्या जो बदलाव कहीं ना कहीं किसान आंदोलन में शुरू हुआ था वो कहाँ तक जाएगा 2024 के चुनाव तक? पश्चिम यूपी में स्पेसिफिकली मैं पूछूंगा, राष्ट्रीय लोकदल की क्या रणनीति है 24 के लिए और किन मुद्दों पर आप उतरने की सोच रहे हैं? गठबंधन के बारे में आपने बता ही दिया है कि सीट शेयरिंग की बातचीत चल रही है सपा के साथ, लेकिन आ, कितना बदलाव आप 24 के चुनाव में यहाँ होते हुए देख रहे हैं? मतलब आप पार्टी के यहाँ पर प्रवक्ता हैं तो ज़रूर आप कहेंगे कि नहीं बदलाव बहुत होने वाला है, लेकिन रियलिस्टिकली मैं पूछूंगा, बहुत सारे किसान जो एक समय पर हिंदू मुस्लिम के नाम पर बटे थे, यहाँ पर आपको वोट नहीं पड़े थे, आपका कोर वोटर आपसे टूटा था, उसमें आप कितना बदलाव आते हुए देख रहे हैं?
जहाँ तक हमारी पार्टी के राजनीतिक दायरे के घटने और बढ़ने की बात है, वर्तमान सत्तारूढ़ दल भाजपा इसका उदाहरण है। उनके सीनियर नेता सदन में और सदन के बाहर भी कहते हैं कि हम तो दो पे थे, दो पे थे, कभी उनके दो सांसद हुआ करते थे। आज देश के साथ साथ दुनिया की बड़ी पार्टी होने का आंकड़ा वह पेश करते हैं। वही निशान था, वही नेता थे, वही विचारधारा थी। हमारी पार्टी हमारी पार्टी की विचारधारा ने इस देश में सरकार बनाई है। हमारी पार्टी के जो प्रेरणा स्रोत है चौधरी चरण सिंह जी, किसान मसीहा जिन्हें हम कहते हैं, वह देश के पीएम बने। हमारी पार्टी की जो विचारधारा है चौधरी अजीत सिंह जी, देश के बड़े किसान नेता हुए, लगातार राज्यसभा और विधानसभा, सॉरी राज्यसभा में रहे और लोकसभा में तो लगातार रहे, राज्यसभा तो शुरुआत में एक ही बार गए थे, केंद्र में चार बार पांच बार मिनिस्टर भी रहे। और जहाँ तक अब मौके की बात है, हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष सर्वधर्म समभाव, सभी जाति धर्मों को साथ लेकर चलने का विचार रखते हैं। भाईचारा कार्यक्रम दंगों के बाद से लगातार वो चला रहे हैं। हम सब कार्यकर्ता बढ़ चढ़ के उसमें हिस्सा लेते हैं। पार्टी का घटना बढ़ना, हार जीत, ये राजनीति का हिस्सा है। इससे हम न डरते हैं न घबराते हैं। कभी हम घट भी जाते हैं, कभी हम बढ़ भी जाते हैं। अब 24 के चुनाव में हम अपनी पार्टी के दायरे को निश्चित रूप से बड़ा करेंगे, बढ़ाएंगे। हमारी पार्टी के कुछ मतदाता दंगों के बाद भ्रमित हो गए थे, रास्ता भटक गए थे, वह सब वापस आ रहे हैं। उनमें नेता लोग भी हैं, कार्यकर्ता लोग भी हैं और मतदाता भी हैं। रही बात पार्टी के दायरे की, हमारी पार्टी ने पिछले विधानसभा चुनाव में राजस्थान में चुनाव लड़ा। हम दो जगह चुनाव लड़े, एक जगह चुनाव जीते और दूसरी जगह हम सेकंड नंबर पर रहे, कम मार्जिन से चुनाव हारे। हमारी पार्टी के मिनिस्टर भी वहाँ सरकार में हैं। अभी हरियाणा के काफ़ी लोग हमारी पार्टी के टच में आए हैं, जो पुराने लोग हैं, वैचारिक रूप से हमसे जुड़े रहे, बीच में राजनीतिक रूप से अलग चले गए थे, लेकिन वैचारिक रूप से जुड़े रहे। वह चाहते हैं कि हमारी पार्टी हरियाणा में जाए, चुनाव लड़े, राजनीति करे। दायरा हमारा निश्चित रूप से बढ़ रहा है और मुझे पूर्ण आशा है कि जनता हमें सहयोग करेगी।
विश्वास जी, बहुत बहुत शुक्रिया CCA के साथ जुड़ने के लिए।
विश्वास जी कह रहे हैं कि राष्ट्रीय लोकदल का दायरा इस बार वो लोकसभा 24 में बढ़ते हुए देख पा रहे हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो इनके मतदाता हिंदू मुस्लिम के नाम पर बट गए थे 2013 के चुनाव के बाद, वो भी वापस इनको दिख रहा है, पार्टी में आते हुए इनको नज़र आ रहे हैं। खैर, चुनावी नतीजे जो भी हों, लेकिन हम यही उम्मीद कर सकते हैं कि भारत की जो मुख्य धारा की राजनीति है, कहीं ना कहीं फिर से लोगों के, आम लोगों के, किसानों, मजदूरों के मुद्दों पर, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोज़गार, हाउसिंग, इन सारे मुद्दों पर वापस आए और हिंदू मुस्लिम और सांप्रदायिक मुद्दों से शायद सांप्रदायिक मुद्दों से या हिंदू मुस्लिम के मुद्दों से या इस तरह के मुद्दों से राजनीति दूर हटे। जो कुछ दिन पहले दानिश अली जी के ख़िलाफ़ जिस तरह का बयान हमने भाजपा के सांसद रमेश बिधूड़ी जी से सुना, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था। और कहीं ना कहीं ये भी बात है कि एक नए संसद भवन की बहुत बड़ी आ, उसको बहुत सेलिब्रेट किया गया था कि एक नए संसद भवन नया संसद भवन बना है, हम नए संसद भवन में इस बार स्पेशल सत्र करेंगे संसद का। लेकिन क्या यही प्रतीक था इस नए संसद का? ये जो बयान ये जो बयान हमारे नए संसद में आया है, कभी-कभी सच, कभी-कभी डर लगता है ये सोच के कि, कि यही तो प्रतीक नहीं है इस नए संसद का। उम्मीद कर सकते हैं कि ये सिर्फ इस संसद भवन की गरिमा को जिस तरह से ठेस पहुंचाई गई है, ये सिर्फ एक एक्सेप्शन है, ना कि वहाँ का नियम बने। आप लोग जुड़े रहें CCA के साथ। पश्चिम यूपी की खबरें आप तक आती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद। आप बताएं।